सुप्रभात विद्यार्थियों, मैं आपकी हिंदी की शिक्षिका निशा। विद्यार्थियों, हिंदी में हम आपकी कविता पढ़ रहे थे जिसका नाम था और भी दूं। इस कविता को श्री रामावतार त्यागी जी ने लिखा है, जिसमें उन्होंने हमें देशभक्ति भावना के बारे में बताया हुआ है कि हमें अपनी मातृभूमि के लिए अपना तन मन धन जो है सब कुछ न्यौछावर करने के लिए हमेशा आगे रहना चाहिए। तो ये एक देशभक्ति की कविता है जिसमें हमें इन सब के बारे में बताया गया है। तो चलिए हम इस कविता को आगे पढ़ते हैं और मैं सबसे पहले आपको कविता की पंक्तियाँ सुनाऊंगी, उसके साथ ही मैं इनके कठिन शब्द बताऊंगी और अर्थ भी समझाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। माज दो तलवार को लाओ न देरी, बांध दो कसकर कमर पर डाल मेरी। बाल पर मल दो चरण की धूल थोड़ी, शीश पर आशीष की छाया घनेरी। स्वपन अर्पित प्रश्न अर्पित, आयु का क्षण क्षण समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे और भी दूँ। मांझ का अर्थ होता है चमका दो, बाल होता है मस्तक, माथा, चरण होते हैं पैर जिनको हम पाँव भी कहते हैं, शीश होता है सिर जो हमारा सिर है, आशीष हो गया आशीर्वाद, घनेरी हो गया घनी काली छाया या गहरी, स्वपन हो गया सपना, आयु होगी उम्र, समर्पित हो गया सब कुछ अपना अर्पित कर देना। ठीक है, तो चलिए इन पंक्तियों में आगे मैं समझाऊंगी कि कवि क्या कहना चाहते हैं। इन पंक्तियों के माध्यम से यहाँ पर कवि ने हमें युद्ध क्षेत्र के बारे में बताया है कि युद्ध क्षेत्र में हमें हमेशा शत्रु से लड़ने के लिए हमेशा तत्पर रहना चाहिए, हमेशा तैयार रहना चाहिए। अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए हमें अपना सब कुछ न्यौछावर कर देना चाहिए। तो आगे कवि कहते हैं, मांझ दो तलवार को लाओ ना देरी, बांध लो कसकर कमल पर डाल मेरी। कवि यहाँ पर कहना चाहते हैं कि तुम मेरी तलवार को क्या कर दो, चमका दो, इसमें ज़रा भी देर जो है वो तुम मत करो कि जो मेरी लड़ाई के लिए जो तलवार है उसको तुम हमेशा तैयार रखो और उसको अच्छी तरह से चमका दो और इसमें क्या करो, देर मत करो। ठीक है, मेरी डाल मेरी कमर पर कसकर बांध दो। वो कहते हैं कि जो उनकी डाल है, जो जब आपको पता ही है जब हम रण क्षेत्र में युद्ध करते हैं तो यहाँ पर कसकर, यहाँ कमर के पे भी हमने कुछ बांधा होता है ना, तो वो कहते हैं कि जो ढाल है जिससे उनको बचते हैं, तो वो चीज़ जो है वो अच्छी तरह मेरी कमर पर क्या कर दो, कसकर बांध दो। मातृभूमि के चरणों पे क्या कर दो कि मैं उनके चरणों की पवित्र धूल जो है वो मेरे माथे पर लगा दो। जो ये हमारी धरती की जो मिट्टी है वो उससे क्या करो, मेरे माथे का तिलक लगा दो। ठीक है, इसके साथ ही कवि कहते हैं कि शीश पर आशीष की छाया कनेरी, कि ये जो धरती की मिट्टी है, इससे तो तुम क्या करो, मेरा, इसे मेरे माथे पर लगा दो और इसके साथ जो मेरा शीश है उस पर क्या है, मेरे सिर पर हमें हमेशा जो है इस धरती की क्या रहती है, घनेरी छाया रहती है आशीर्वाद के रूप में। तो कहने का अर्थ ये है कि कवि यहाँ पर कहता है कि धरती माँ का जो आशीर्वाद है वो सदा उन पर रहता है, जिससे शत्रु उनका जो है वो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, जिससे क्या होगा, हमेशा उनकी जीत होगी और शत्रु जो है वो हमेशा पराजय होगा, शत्रु की हमेशा क्या होगी, हार होगी। मेरे सपने, मेरे प्रश्न और उम्र का पल पल मातृभूमि को वो समर्पित करना चाहते हैं। वो कहते हैं कि स्वप्न अर्पित, प्रश्न अर्पित, आयु का क्षण क्षण अर्पित। यहाँ पर कह रहे हैं कि कवि कहता है कि जो उस उनके सपने हैं, जो उनके प्रश्न हैं, जो उनकी उम्र का एक एक, उनकी आयु का एक एक जो पल है, वो भी अपनी मातृभूमि के लिए समर्पित है, करना चाहते हैं वो। और वो ये चाहते हैं कि मैं इस देश की धरती के लिए और भी कुछ करूं, और भी जो जो उनसे मन पड़ता है वह अपने देश के लिए उनको समर्पित करने के लिए हमेशा आगे रहते हैं। तो कहने का भाव ये है कि कवि कहते हैं कि अपना जीवन जो है वो मातृभूमि की रक्षा करने के लिए हमें हमेशा क्या करना चाहिए, आगे रहना चाहिए। कि हमारे में क्या होना चाहिए, देश प्रेम की भावना होनी चाहिए और मातृभूमि के लिए कुछ भी करने के लिए हमें सबसे आगे होना चाहिए। हमारा जो है सब कुछ इस मातृभूमि पर समर्पित है। ये इन पंक्तियों का कहने का अर्थ था। मुझे उम्मीद है आपको ये अच्छी तरह समझ आई होंगी। धन्यवाद।